नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के 16 जिलों के प्रखंडों में सोलर आधारित सिंचाई। राज्य के 16 जिलों के कई प्रखंडों में सोलर आधारित सिंचाई का उपयोग कृषि कार्य में किया जाएगा। इसके लिए कल्याण विभाग संचालित झारखंड ट्राइबल डेवलपमेंट सोसाइटी ने योजना तैयार की है। इसे सितंबर तक पूरा करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। बता दें, किसान साल भर पर कृषि कार्य करे, इसके लिए चौंसठ सोलर बेस्ड कृषि सिंचाई तकनीकी अपनाई जा रही है। यह योजना रांची, खूंटी, सिमडेगा, लातेहार, गुमला, लोहरदगा, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, गोड्डा, दुमका, पाकुड़, जामताड़ा, सरायकेला, खरसावां, साहिबगंज में शुरू की जाएगी। मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि तीन जून को केरल में मानसून दस्तक ले चुका है और धीरे धीरे बंगाल की खाड़ी की ओर बढ़ रहा है। आठ से ग्यारह जून तक राज्य के अलग अलग हिस्से में गरज के साथ हल्की बारिश की संभावना है। वहीं तेरह जून से झारखंड के साथ साथ पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और बिहार में मानसून की बारिश शुरू होने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक ने बताया कि केरल में मानसून दस्तक देने के बाद से लगातार झारखंड में हल्की और मध्य बारिश हो रही है। जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं परीक्षा रद्द होने की संभावना ज़्यादा। झारखंड एकेडमिक काउंसिल दसवीं और बारहवीं परीक्षा भी रद्द होने की संभावना है। बता दें, मैट्रिक और इंटर की परीक्षा पहले चार मई 2021 से शुरू होने वाली थी, लेकिन कोरोना संक्रमण के कारण परीक्षा स्थगित कर दी गई। इधर सीबीएसई समेत देश के विभिन्न राज्यों ने बोर्ड परीक्षाएँ रद्द कर दी है। इस कारण झारखंड में भी मैट्रिक और इंटर की परीक्षा नहीं होने की संभावना अधिक है। हालाँकि इस पर फिलहाल अंतिम निर्णय नहीं लिया गया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग एवं झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने परीक्षा नहीं होने की स्थिति में रिजल्ट तैयार करने के विकल्प की तलाश शुरू कर दी है। छठी जेपीएससी मेरिट लिस्ट रद्द। झारखंड हाई कोर्ट ने सोमवार को छठी जेपीएससी के मसले पर बड़ा फैसला लेते हुए परीक्षा की मेरिट लिस्ट को रद्द कर दिया है। इससे 326 अभ्यर्थियों की नियुक्ति अवैध घोषित हो गई है। कोर्ट ने आठ सप्ताह में फ्रेश मेरिट लिस्ट निकालने का आदेश दिया है। रूपा तिर्की मामले में राज्यपाल ने डीजीपी को किया तलब। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने राज्य के पुलिस महानिरीक्षक सह पुलिस महानिदेशक नीरज सिन्हा को राजभवन बुलाया। राज्यपाल ने डीजीपी से साहिबगंज की महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की के संदेहास्पद मृत्यु की घटना के संदर्भ में किए जा रहे अनुसंधान की अद्यतन स्थिति की जानकारी ली। राज्यपाल ने डीजीपी को अनुसंधान को सही दिशा प्रदान करने का निर्देश दिया। डीजीपी ने रूपा तिर्की की संदिग्ध परिस्थिति में हुई मौत के मामले में जुटाए गए साक्ष्यों से राज्यपाल को अवगत कराया और बताया कि पुलिस पूरी तरह संवेदनशील होकर पूरे मामले का अनुसंधान कर रही है।
ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल की नई नियमावली आज से प्रभावी। ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल की नई नियमावली आज से झारखंड में प्रभावी हो गई है। बता दें, राज्य सरकार ने इस संबंध में गजट नोटिफिकेशन जारी किया है। इस नोटिफिकेशन के जरिए होने के बाद मुख्यमंत्री टीएससी सदस्यों का मनोनयन कर सकेंगे। बता दें, अब इसमें राजभवन की कोई भूमिका नहीं होगी। दो दिन पूर्व ही इस पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने निर्णय लेते हुए नियमावली को अंतिम रूप दिया था। इसके अनुसार अब राज्यपाल की भूमिका इसमें समाप्त हो गई है। मुख्यमंत्री टीएससी के पदेन अध्यक्ष होंगे, कल्याण मंत्री उपाध्यक्ष होंगे। रांची में मुठभेड़, पीएलएफआई एरिया कमांडर सहित छह गिरफ्तार। नामकुम थाना क्षेत्र के खरसीदाग इलाके में प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन पीएलएफआई के बीच मुठभेड़ हुई। बता दें, पुलिस सूत्रों के अनुसार मुठभेड़ के बाद सर्च अभियान में एरिया कमांडर कुंवर उरांव उर्फ जयनाथ सहित छह उग्रवादियों को गिरफ्तार किया गया है। बताया जाता है कि एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा को मिली गुप्त सूचना के आधार पर एसएसबी की स्पेशल क्यूआरटी टीम ने कार्रवाई करते हुए सभी उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। 18 प्लस को मुफ्त वैक्सीन एवं गरीबों को दिवाली तक मुफ्त अनाज देने की घोषणा पर प्रधानमंत्री को आभार। दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने 18 प्लस से बड़े को मुफ्त वैक्सीन एवं 80 करोड़ गरीबों को दिवाली तक मुफ्त अनाज देने की घोषणा पर प्रधानमंत्री को झारखंड की जनता की ओर से अभिनंदन व आभार प्रकट किया है। उन्होंने सोमवार को कहा कि प्रधानमंत्री ने पूरे देश की जनता की चिंता करते हुए सभी लोगों के लिए मुफ्त वैक्सीन की व्यवस्था किया। साथ ही साथ प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत गरीबों को नवंबर तक खाद्यान्न सामग्री देने का फैसला लिया है। इसके लिए सवा तीन करोड़ झारखंड की जनता की ओर से आभार प्रकट करता हूं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने बंधु तिर्की को लिखा पत्र। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने सोमवार को मांडर विधायक बंधु तिर्की को पत्र लिखा है। अपने पत्र में डॉक्टर हर्षवर्धन ने लिखा है कि मुझे आपका पत्र 24 मई को प्राप्त हुआ है, जो कि रांची के इटकी में झारखंड का दूसरा एम्स स्थापित करने से संबंधित है। डॉक्टर हर्षवर्धन ने पत्र में लिखा है कि मैं मामले को दिखवा रहा हूं और शीघ्र ही आपको इस संबंध में सूचित करूंगा। झारखंड में तीन सौ अंठावन नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार साठ है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तिरपन सौ बारह है। भारत में सतासी हज़ार दो सौ पंचानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या तीन लाख इक्यावन हज़ार तीन सौ चौवालीस है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बारह लाख संतानवे हज़ार दो सौ चौवन है। पलामू के बारह प्रखंडों में आज से चलेगा विशेष टीकाकरण अभियान। पलामू जिले के बारह प्रखंडों के कुल बयालीस पंचायतों में आठ, नौ व दस जून को विशेष अभियान चलाकर पैंतालीस से अधिक आयु वर्ग के लोगों को प्राथमिकता के आधार पर टीका का दूसरा डोज देना सुनिश्चित करें। यह बातें उपायुक्त शशि रंजन ने कही। वे सोमवार को समाहरणालय के सभागार में वैक्सीनेशन के द्वितीय डोज की समीक्षा कर रहे थे।
समीक्षा बैठक में उपायुक्त के अलावा उप विकास आयुक्त शेखर जमुआर, सहायक समाहर्ता आशीष अग्रवाल उपस्थित थे। मोबाइल टीकाकरण वैन की संख्या बढ़ाए सरकार, deputy mayor. Deputy mayor Sanjeev Vijayvargiya ने मोबाइल वैक्सीनेशन वैन की संख्या बढ़ाने की मांग राज्य सरकार से की है। डिप्टी मेयर ने कहा कि वर्तमान में दो मोबाइल वैन से टीकाकरण किया जा रहा है। इससे आम लोगों को काफ़ी सहूलियत हो रही है। लोगों के घर के पास ही टीका लग जा रहा है। इसकी मांग काफ़ी है, लेकिन शहर की आबादी की तुलना में केवल दो मोबाइल वैन कम है। ऐसे में सरकार को चाहिए कि टीकाकरण की रफ्तार बढ़ाने के लिए मोबाइल वैन की संख्या बढ़ाई जाए। कोरोना की तीसरी लहर की तैयारियों को लेकर नीति आयोग की बैठक दुमका। दुमका परिसदन सभागार में नीति आयोग सीएसओ स्टैंडिंग कमेटी के सदस्यों की बैठक सोमवार को आयोजित हुई। बैठक की अध्यक्षता सदस्य संजय कुमार मिश्रा ने किया। उन्होंने कहा कि कोरोना की संभावित तीसरी लहर, जिसमें बच्चों के प्रभावित होने की संभावना है, जिसका सामना करने के लिए जिला प्रशासन एवं स्वयंसेवी संस्थाओं द्वारा किए जा रहे तैयारियों की समीक्षा किया गया। इस अवसर पर सिविल सर्जन ने बताया कि 40 बेड का चाइल्ड फ्रेंडली वार्ड बनकर तैयार है। कोरोना से हुई मौत का ऑडिट कराने के निर्देश। नेशनल हेल्थ मिशन के अभियान निदेशक रविशंकर शुक्ला ने राज्य के सभी उपायुक्तों को पत्र लिखा है। उन्होंने पत्र लिखकर सभी उपायुक्तों को आदेश दिया है कि राज्य के सभी सरकारी व निजी अस्पतालों में कोरोना से हुई सभी मौतों का ऑडिट कराया जाए। एक अप्रैल से 21 मई तक कोरोना से होने वाली मौत का जिलावार संख्या तैयार करना है। इसके लिए डेथ ऑडिट फॉर्मेट में पूरी जानकारी प्रेषित की जाए। कोडरमा सदर अस्पताल का होगा अपग्रेडेशन। कोडरमा जिला मुख्यालय स्थित सदर अस्पताल जल्द ही नए रूप और अत्याधुनिक सुविधाओं और बहुमंजिली इमारत से सुसज्जित नजर आएगा। बता दें, अस्पताल को अपग्रेडेशन कर 200 बेड का अस्पताल बनाने को लेकर सोमवार को भूमि पूजन के साथ निर्माण कार्य शुरू कर दिया गया है। रांची उपायुक्त ने कोविड टास्क फोर्स की बैठक के दिए निर्देश। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने जिला में कोरोना संक्रमण के रोकथाम के गठित विभिन्न कोषांग और टीकाकरण कार्य की सोमवार को समीक्षा की। बैठक में सबसे पहले उपायुक्त ने जिला में कोविड जांच की जानकारी ली। साथ ही स्टैटिक और मोबाइल वैन के माध्यम से प्रतिदिन कोविड जांच की जानकारी लेते हुए उन्होंने अनुमंडल पदाधिकारी उत्कर्ष गुप्ता को जांच बढ़ाने के निर्देश दिए। बता दें, होम आइसोलेशन सेल की समीक्षा करते हुए उपायुक्त ने एसडीओ बुंडू समीरा एस को प्रतिदिन होम आइसोलेशन के मरीज का रिपोर्ट उपलब्ध कराने का निर्देश दिया। रांची की खेल अकादमी में बनेगा हाई परफॉर्मेंस सेंटर। झारखंड के खिलाड़ियों के लिए अच्छी खबर है, अब उन्हें खेल में आगे बढ़ने के लिए वैज्ञानिक पद्धति से भी प्रशिक्षित किया जाएगा। इसके लिए झारखंड स्टेट स्पोर्ट परफॉर्मेंस सोसाइटी में हाई परफॉर्मेंस सेंटर बनाने का प्रस्ताव तैयार किया गया है।
इसे सीसीएल के सीएसआर फंड के सहयोग से बनाया जाना है। बता दें, हाई परफॉर्मेंस सेंटर में sport medical science, sport psychology, sport nutrition और एक्सरसाइज साइकोलॉजी आदि से संबंधित ट्रेनिंग प्रशिक्षु ले सकेंगे। यह देश का छठा हाई परफॉर्मेंस सेंटर होगा।